Hello everyone, welcome back to my channel English and GK with Sunita ma'am. और आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ फर्स्ट ग्रेड की इंग्लिश की जो साइकोलॉजी है उसका चैप्टर फर्स्ट हमने स्टार्ट कर रखा था और आज उसकी क्लास है थर्ड। आज हम रीड करेंगे लर्निंग, और लर्निंग में भी हम उसके नेचर और उसके करेक्टरिस्टिक को हम रीड करेंगे और इसके अंदर जो इम्पोर्टेंट फैक्ट बनते हैं उसे हम देखेंगे। देखिए, जहाँ से जो क्वेश्चन बन के आता है हमें कुछ नहीं पता होता कहाँ से क्या क्वेश्चन बना के डाल दे, लेकिन अगर हर एक टॉपिक है हम एक्सप्लेन करके माइंड में बिठा के उसे चलेंगे तो कहीं से कुछ भी आ जाए हम उसे कर पाएंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमें ये समझने की जरूरत है कि आखिर लर्निंग होता क्या है। लर्निंग देखिए, लर्निंग आपको पता है, लर्निंग यानी सीखना, और सीखना हमारे जन्म से लेके मृत्यु तक हमारा कंटिन्यूटी में चलता रहता है, वो ही लर्निंग होता है। तो ये जो प्रोसेस चलता है, the process of learning is continuous which starts right from the time of birth of an individual and continuous till the death. तो जो मृत्यु तक जो चलता है, किसी भी माध्यम से, किसी भी थ्रू से हम जो भी नॉलेज, अ, ग्रहण करते हैं और वो कंटिन्यूसली वो प्रोसेस चलता रहता है, उसे ही लर्निंग कहते हैं। तो लर्निंग के जो कुछ फैक्ट है वो हम देख लेते हैं कि लर्निंग इज ए यूनिवर्सल। आपको पता है यूनिवर्सल है, देखिए इसके शब्दों में ही, इनके वर्ड्स में ही उसके अर्थ छुपे हुए हैं, उसे आप समझने की कोशिश करें। तो लर्निंग क्या है, एक यूनिवर्सल है। लर्निंग एक पर्पसफुल होता है। किसी भी चीज़ को हम सीखते हैं तो उसका एक उद्देश्य होता है, जिस उद्देश्य से हम उसको सीखने की कोशिश करते हैं। लर्निंग एक एडजस्टमेंट होता है। अगर हमें वो किसी भी चीज़ में या किसी भी माहौल में हमें उससे एडजस्टमेंट होना है तो उसके लिए हमें उसकी हर एक चीज़ को बारीकी से पढ़ना पड़ता है या फिर हमें उसकी नॉलेज होनी चाहिए। देन लर्निंग एक एक्सपीरियंस है, लर्निंग एक एक्टिव प्रोसेस है, एक लाइफ लॉन्ग प्रोसेस है। समझने की कोशिश करें कि, अ, एक्टिव प्रोसेस यानी कि वो चीज़ कंटिन्यूटी में चलती रहती है, हमें उसके अंदर, अ, एक्शन मतलब मीन्स कह सकते हैं इसमें हमें एक्टिव रहना पड़ता है उस काम को करने के लिए। ये लाइफ लॉन्ग चलता है, कंटिन्यूस चलता है, जो कि ये वर्ड काफ़ी मतलब अभी मैं तीन चार बार बोल चुकी हूँ। और ऑर्गेनाइजिंग एक्सपीरियंस होता है, इसमें जैसे जैसे हम सीखते जाते हैं उसमें हमें एक्सपीरियंस, अ, मिलता जाता है। And learning is a process not product, इस चीज़ को ध्यान में रखें। ये इसका, इसमें एक, अ, कॉन्ट्रास्ट रूल आया है कि इसके साथ साथ हम इसको, इसको भी ध्यान में रखें, ये एक प्रोसेस है, ये चलता है, ये कंटिन्यूस चलता रहता है, ना कि इसका कोई प्रोडक्ट निकल के बाहर आता है। Learning is a organisation of behaviour. Learning is both individual and social. Learning individual भी होता है यानी कि व्यक्तिगत भी होता है और सोशल ग्रुप के माध्यम से भी हम लर्निंग करते हैं।
Learning is goal directed और पर्पसिव, तो पर्पसिव भी होता है और डायरेक्टेड भी होता है ना, किसी को उद्देश्य से हम पर, पर्पस से भी हम उसको ग्रहण करते हैं और किसी, किसी के माध्यम से डायरेक्ट भी हम उसे ग्रहण करते हैं। And then learning is the product of environment, और लर्निंग है वो एक एनवायरनमेंट का एक प्रोडक्ट होता है, यानी इसके माध्यम से किसी माध्यम से हम उसे अपनी लाइफ में ग्रहण करते हैं। Learning affect the, the conduct of the learner. The learning is the organization of pre experience, pre experience भी होता है इसका। And then learning is a process unique to each individual. And learning is a progressive chance in behaviour. And learning is the process of acquiring information, किसी भी इंफॉर्मेशन को एक्वायर करने के लिए उसका एक प्रोसेस चलता है। तो सारे के सारे जो पॉइंट है वो लर्निंग के पॉइंट हैं। आपने इसे देख लिया होगा कि ये जो लर्निंग होती है वो हमारे किसी भी माध्यम से हमें प्राप्त हो सकती है, गेन हो सकती है। तो हमें इस चीज़ को देखना है कि लर्निंग के जो फैक्ट हैं वो काफ़ी इजी हैं, सिर्फ आपको एक बार समझने की ज़रूरत है। लर्निंग इज ए ग्रेजुअल, धीरे धीरे होता है एंड डेवलपमेंट प्रोसेस, और वो विकसित होता चला जाता है। Learning is around by individual and social needs, जो पहले भी आ चुका है। हमें ये जो व्यक्तिगत जो हमारी नीड्स होती हैं उसके लिए भी हमें काफ़ी बार लर्निंग करनी पड़ती है, या फिर सोशल के लिए भी हमें लर्निंग करनी पड़ती है। अब इसके मेन जो फैक्टर्स हैं वो लर्निंग को कैसे अफेक्ट करते हैं, कैसे इसको प्रभावित करते हैं, वो हमें देखना है। तो इसके अंदर कुछ फैक्टर ऐसे हैं, जैसे इसके अंदर मोस्ट ऑफ ऑल जैसे साइकोलॉजिकल फैक्टर्स हैं, आप इसे देख लेना। There are factors that facilitate learning, for example जैसे रेडीनेस होना, मोटिवेशन, मेंटल उसकी जो हेल्थ है वो मेंटल सेट है, मेंटल हेल्थ है, एंड टीचर रिस्पॉन्सिबिलिटी है। ये सारे फैक्ट तो करते ही करते हैं इसके साथ में कि लर्निंग के लिए हमारा इंटरेस्ट कैसा है, वो इंटरेस्ट भी इफेक्ट करता है। अगर हमारा किसी काम को सीखने का मन ही नहीं है, हम उसमें इंटरेस्ट नहीं दिखाते हैं, तो आप कितना भी कोशिश कर लो आपके माइंड में वो घुसने वाला नहीं है। इसके साथ साथ आपकी इंटेलिजेंसी भी उसको इफेक्ट करती है, मोटिवेशन, एटीट्यूड, फीलिंग और एप्टीट्यूड। देखो इसके अंदर कुछ नेगेटिव फैक्ट भी है, जैसे फ्रस्ट्रेशन होना। फ्रस्ट्रेशन काफ़ी बार हम फ्रस्ट्रेशन में भी किसी चीज़ को हम उसको नेगेटिविटी में ले लेते हैं, बट उसको सीखते ज़रूर, लेकिन चाहे वो नेगेटिविटी में ही हो, तो हमें नेगेटिविटी में नहीं लेना है, हमें पॉजिटिव में लेना है। देन मेंटल हेल्थ भी, आपकी हेल्थ, मेंटल हेल्थ कैसी है, स्टेबल है कि नहीं है, तो वो भी अफेक्ट करती है। And orientation, fear of failure, locus of control, तो ये सारी चीज़ें होती हैं जो आपको अफेक्ट करती हैं। तो इसमें से देखिए अभी जो रिसेंटली थर्ड ग्रेड का एग्जाम हुआ था उसमें यहाँ से एक क्वेश्चन बन के आया था। अगर आप किसी ने इंग्लिश का पेपर दिया है तो उसमें आपको ध्यान में होगा कि उसके अंदर एप्टीट्यूड एंड एटीट्यूड ये उसके अंदर था। काफ़ी जो मैं इसको सोल्व करने वाले इंग्लिश के टीचर थे, उन्होंने एटीट्यूड को इसका फैक्टर नहीं माना था, उन्होंने इसको कैंसिल किया था। देखो अब मैं आपके सामने दिखा रही हूँ कि ये एटीट्यूड का फैक्टर नहीं है क्या, देखिए आपके सामने। और मैं इसका आपको जो तो उसमें उन्होंने जो लर्निंग का या फिर जो टेस्ट का पार्ट नहीं माना था, वो उन्होंने एटीट्यूड बताया था। मेरे अकॉर्डिंग एटीट्यूड नहीं होना चाहिए था, वो दो ऑप्शन मुझे ध्यान नहीं है, बट उसमें एप्टीट्यूड और एटीट्यूड थे। एंड उसमें आप दोनों में देख सकते हो कि दोनों हैं और दो और थे उसमें, तो एक तीसरा चौथा पॉइंट इसमें नहीं होना चाहिए था। आप देख सकते हैं सामने, मैं कोई अपने आप से नहीं बता रही हूँ, मैं आपके सामने ये विद प्रूफ बता रही हूँ। एंड then बाकी जो आगे का है इसमें साइकोलॉजी फैक्टर के साथ साथ इसमें साइकोलॉजिकल एंड बायोलॉजिकल फैक्टर भी इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल अदा करते हैं। जैसे इसमें फिजिकल जो मेच्योरिटी होती है, उसकी जो नीड्स होती हैं, फिजिकल जो हेल्थ होती है, एंड जो सेल्फ कॉन्सेप्ट होता है प्रॉपर उसका जो क्या बोलते हैं उसके जो उसको जो प्रॉपर न्यूट्रिएंट्स मिलना चाहिए, उसकी जो कॉग्निटिव मेच्योरिटी यानी कि जो बौद्धिक उसकी जो क्षमता है, उसकी हेरिडिटी है, हेरिडिटी होता है कि वंशानुगत, यानी कि उसकी कैपेसिटी कैसी है लर्निंग पावर की, उसकी जो दर पीढ़ी दर उसकी देखी जाती है कि वो उसकी कैसी है, उसके वंशज हैं, उनकी वंशानुगत उसकी हेरिडिटी कैसी है, या एकेडमिक सेल्फ कॉन्सेप्ट उसका कैसा है, और ये सारी उसके बॉन्डिंगनेस है, उसकी टाइटनेस है, ये सारी चीज़ें हैं जो उसके बायोलॉजिकल फैक्टर हैं, वो बहुत इंपॉर्टेंट अदा रोल अदा करते हैं। आप समझ गए होंगे जैसे मतलब उसकी फिजिकल हेल्थ कैसी है, उसकी मेंटली हेल्थ कैसी है, वो भी काफ़ी डिपेंड करती है। उसके बाद जो थर्ड पॉइंट आता है वो उसका पर्सनल एंड सोशल फैक्टर है उसका। Then social and personal factor में ए हेल्दी पीयर ग्रुप, यानी कि उसके आसपास के जो ग्रुप हैं, उसके फ्रेंड सर्किल हैं या उसके जो रिलेटिव हैं, वो उनका माइंड भी कैसा है, वो उसको आगे बढ़ने के लिए मोटिवेट करते हैं या नहीं करते हैं, कितनी हेल्प करते हैं उसकी, ये सारी बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके रिलेशनशिप विद पेरेंट्स, उसके पेरेंट्स के साथ कैसा रिलेशन है, हेल्दी रिलेशनशिप है कि नहीं है, उसके जो इमोशनल और सोशल फैक्टर्स है ये इंपॉर्टेंट, उसका इमोशनल भी एंड कल्चरल जो डिमांड्स होते हैं, सोशल एक्सपेक्टेशन होते हैं, वो कितने हेल्दी हैं। तो ये जो सोशल, ये एक तरह से सोशल पॉइंट यहाँ का ये फैक्टर है, यानी कि जिस एनवायरनमेंट में वो रहता है वो एनवायरनमेंट उसका हेल्दी है कि नहीं है, उसके चारों तरफ के जो ग्रुप है वो हेल्दी है कि नहीं है, उसको गलत सूचना या गलत आदत तो वो नहीं डालते हैं।
देन जो फोर पॉइंट है वो फोर पॉइंट है हमारा टीचिंग एंड इंस्ट्रक्शनल फैक्टर। तो जिसमें कि हम जो भी हम टीचर या स्कूल के थ्रू जो भी हम लर्निंग करते हैं तो उसकी जो लर्निंग स्ट्रेटेजी कैसी है, वो कैसी किस तरीके से लर्निंग करता है, या फिर उसकी जो टीचर्स पर्सनैलिटी है वो कैसी हैं, यानी टीचर के उनको लर्निंग करवाने का जो वे है वो कैसा है, उनकी जो लर्निंग मेथोलॉजी है, उसके मल्टी सीनियर जो अप्रोच हैं, यानी कुछ सीखने की जो उसका जज्बा है और किस किस तरीके से वो सीखता है, एंड इंटरेक्टिव टेक्नोलॉजी यानी टेक्नोलॉजी के थ्रू सीखता है तो उसका इंटरेक्शन वो कैसा है वहाँ पे, या किसी काउंसलर की वो हेल्प लेता है या फिर एडवाइजिंग वो करता है, स्टैंडर्ड्स एंड असाइनमेंट के थ्रू वो सीखता है, यानी कि उसकी जो आसपास की सीखने की जो भी असाइनमेंट है वो असेंस है वो किन तरी किन किन तरीकों से वो गेन करता है वो भी काफ़ी इम्पोर्टेंट है। तो meaningfulness of material, class management and control important है। फैक्ट ऑफ प्रीवियस एक्सपीरियंस भी, उसका माइंड कितना काम करता है। Teaching learning environment and resources ये इम्पोर्टेंट है। And section selection of a suitable teaching learning method ये भी इम्पोर्टेंट है, यानी कि वो uh, जो भी टीचिंग लर्निंग करता है जिस मेथड से करता है वो इम्पोर्टेंट फैक्ट को उन मेथड को कैसे सिलेक्ट करता है और उनको कैसे अपने अकॉर्डिंग वो सूटेबल बना पाता है, तो उसका जो सिलेक्शन है उसका जो सिलेक्शन है वो भी उसके ऊपर इम्पोर्टेंट इफेक्ट डालता है। देन इसके बाद जो एनवायरमेंटल फैक्टर्स है, जैसे लर्नर्स बिलीफ, वो लर्नर्स जो लर्निंग करने वाला वो कितना विश्वास करता है और कितना अचीवमेंट कर पाता है, वो उसका कल्चरल डिमांड कैसा है, उसका सोशल एक्सपेक्टेशन कितना है, फैमिली बैकग्राउंड कैसा है, फिजिकल उसकी कंडीशन कैसी है। तो जो फाइव नंबर वाला है, फाइव नंबर वाला जो हमारा फैक्टर्स है वो कहीं ना कहीं हम पीछे चार में पढ़ के आए हैं, तो ज़्यादा आप इसमें कंफ्यूज नहीं होंगे आई थिंक, क्योंकि चारों के ये सारे के सारे फैक्टर हम पीछे चार में पढ़े हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करते हैं एक लर्नर की लाइफ में, उसकी मेंटल हेल्थ में, उसकी फिजिकल हेल्थ में और उसकी सोशल एंड पर्सनल और उसके जो टीचिंग इंस्ट्रक्शनल जो है, ये सब चीज़ें उसको काफ़ी मतलब उसको इफेक्ट करती हैं। इसके साथ ही अगर मेरा वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हो रहा है तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने किसी दोस्त या रिलेटिव को भी ज़रूर बताएं कि इस तरह से इंग्लिश की साइकोलॉजी यूट्यूब पे मैं फ्री में शेयर कर रही हूँ और आप उसका फ़ायदा ज़रूर उठाएं। इसके बाद लर्निंग के कुछ साइकोलॉजिस्ट हैं जो इसके बारे में उन्होंने कुछ अपनी डेफिनेशन दी है, उसको हम थोड़ा सा अपने ही ट्रिक से समझते हैं। जैसे वेबस्टर है, वेबस्टर ने ये कहा है कि जो लर्निंग वाला जो पावर है वो धीरे धीरे हम उसमें क्या करते हैं, एक्सपीरियंस होता जाता है। जैसे जैसे हमारी लर्निंग चलती जाती है हमें उसमें एक्सपीरियंस होता जाता है और वो एक्सपीरियंस की वजह से हमारे जो नॉलेज ऑफ स्किल्स है उसमें भी काफ़ी इम्प्रूवमेंट होता है, इंस्ट्रक्शन और स्टडी में होता है, और मॉडिफिकेशन हमारे बिहेव में भी एक तरह से मॉडिफिकेशन आता जाता है, किसके थ्रू, एक्सपीरियंस के थ्रू। तो अभी मैंने कहा इसको आप कैसे ध्यान में रखेंगे, ये थोड़ा सा मैं देखो मैंने जो कैसे याद किया है वो मैं आपको बता देती हूँ। तो देखो दिन, अब जैसे आपको पता है कि जो हमारे नेट या फिर जो दिनों दिन हमारी जो टेक्नोलॉजी बढ़ती जा रही है वो वेब के थ्रू ही एक है। तो वर्ल्ड वाइड वेब आपको पता है ये। तो उसमें हम क्या करते हैं कि जैसे उसके अंदर जैसे जैसे हम काम करते जाते हैं वैसे वैसे हमारी जो नॉलेज है वो हमारी इंक्रीज होती चली जाती है, हमारी जो स्किल्स हैं वो इंक्रीज होती चली जाती हैं। तो उसमें हमें सिर्फ ये ध्यान में रखना है कि एक्सपीरियंस और जो स्किल्स हैं जो हमारी नॉलेज है वो वेब के थ्रू बढ़ रही है आगे, यानी कि टेक्नोलॉजी के थ्रू आगे बढ़ रही है, तो आपको ध्यान में रखना है। और बाकी आप कैसे ध्यान कैसे ध्यान में रखते हैं इस डेफिनेशन को आप देख लेना। पावलव, पावलव जैसे ये हैबिट है ना, हैबिट हम जल्दी हमें किसी से जो हमें अपना होता है उससे हमें लव हो जाता है, तो वो लव भी काफ़ी फिर धीरे धीरे वो ख़त्म भी होने लग जाता है, तो यानी कि वो लव पाव लव में आ जाता है, यानी पाव लव, ठीक है। तो वो ये हैबिट है। एंड गेट, गेट, गेट में आप ध्यान में रखें, जैसे गेट है, जैसे हमारे घर का दरवाज़ा होता है, गेट होता है, तो हमें पसंद नहीं आया तो हमें उसमें क्या करवाना है, मॉडिफिकेशन करवाना है, ठीक है। तो गेट में क्या हो गया, मॉडिफिकेशन हो गया, उसमें सुधार हम चाहते हैं। फिर है crow and crow, crow and crow का आप देखें कि जैसे क्रो होता है, कौवा होता है, उसकी हैबिट होती है ना, हैबिट क्या होती है, काव काव करने की, है ना, काव काव करने की हैबिट होती है। तो आप इसको आप ही कोरिलेट करके इसको देख लें। फिर इसको आप उसके बाद हम देखते हैं, इसको आप छोड़ दो एक बार, अपने हिसाब से आप देख लेना, मुझे कुछ समझ नहीं आया इसका। ये दो वर्ड ज़रूर आप इससे कोरिलेट कर सकते हैं, जैसे प्रैक्टिस और ट्रेनिंग। तो जब भी कोई हार्ड प्रैक्टिस करता है या किसी से हार्ड ट्रेनिंग करवाई जाती है तो उसके हील में क्या पड़ जाती है, छाले पड़ जाते हैं, दर्द होने लग जाता है। हील कहाँ, पाँव की जो एरिया होती हैं वहाँ पे। तो हम उसे भरने के लिए क्या यूज में लेते हैं, गार्ड आता है ना, हील गार्ड, हील को भरने वाला, यानी कि जो पाँव के अंदर जो छाले पड़ जाती हैं उनको भरने वाला। तो प्रैक्टिस और ट्रेनिंग से क्या पड़ जाती है, हील में छाले पड़ जाते हैं। वैसे ही हम स्किन, स्किनर से मैंने पहले भी बताया था आपको, स्किनर से हम स्किन को ध्यान में रखेंगे और हमारी स्किन कैसी होनी चाहिए, दिनों दिनों प्रोग्रेसिव होनी चाहिए, ठीक है। और हमारा बिहेव भी किस पे डिपेंड करता है, स्किन पे डिपेंड करता है कि किसी की काली स्किन है तो हमारा वैसा बिहेव हो जाता है और गोरी है तो हमारा वैसा बिहेव हो जाता है। और इसके बाद आप इसको थोड़ा देख लेना। बाकी आगे मैं और जो डेफिनेशन आपको मैं और समझाऊंगी, या बाकी आगे और हैं क्वेश्चन आंसर वगैरह का भी हम देखेंगे उसको, सीखते चलेंगे, पढ़ते चलेंगे। आप इतना जितना मैंने करवाया है, आप इनके नोट्स बनाएं और इसको बार बार रिवाइज करते रहें। ओके गाइस, बाय बाय। जाने से पहले मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। Okay guys.